नमस्कार। दोस्तों, हम लोग देखने जा रहे हैं दृष्टि IAS का बहुत ही पावरफुल, बहुत ही बेहतरीन टेस्ट सीरीज, करंट अफेयर की टेस्ट सीरीज है साथियों। आपके आने वाले exam UPPSC RO ARO prelims 2024 के लिए रामबाण साबित होगी साथियों। ऐसा ही नहीं साथियों, सिर्फ RO/ARO के लिए तो है ही बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण, आपके लिए वरदान होगा RO/ARO के लिए। लेकिन साथियों, अगर आप UPPSC का भी एग्जाम अगर दे रहे होंगे तो उसमें भी आपके लिए बहुत बड़ी भूमिका निभाए, क्योंकि RO/ARO और UPPSC दोनों का लगभग स्टैंडर्ड सेम होता है। और साथियों, आपके लिए जो इसमें महत्वपूर्ण बात है, इसमें जो करंट अफेयर के डाटा रखे गए हैं, करंट अफेयर से संबंधित जो चीजें हैं आपके इसमें, इसमें जुलाई से अगस्त 2024 जुलाई अगस्त से संबंधित सारे फैक्ट, सारे कंसेप्ट, सारे डाटा, सारे सूचकांक, सभी महत्वपूर्ण चीजों को रखा गया है, क्योंकि जुलाई अगस्त की जो महीने की टेस्ट सीरीज है आपके आने वाले एग्जाम RO/ARO और UPPSC दोनों में बहुत बड़ा रोल करेगा साथियों, क्योंकि इस, इसमें जो है बहुत सारे डाटा फैक्ट आपको मिलेंगे। तो साथियों, ज्यादा से ज्यादा जितना बेहतरीन चीजें आप लोगों ने पढ़ी है उसको दोहराते रहिए और उसके बाद करंट अफेयर का पीछा मत छोड़िए साथियों। करंट अफेयर जो जितनी भी बेहतरीन संस्थाएं हैं, जैसे दृष्टि IAS का हो गया, GS वर्ल्ड हो गया, ध्येय IAS, घटना चक्र, ऐसी महत्वपूर्ण संस्थाओं का प्रैक्टिस सेट साथियों जरूर जो है ऑब्जर्व आप लोग अवलोकन अच्छे से करिएगा, क्योंकि साथियों आपने कितना पढ़ा है, यह आप कितने पानी में है, आपकी जो है आपकी तैयारी में धार कितनी लगी है, यह आपके प्रैक्टिस सेट से तय होगा साथियों। प्रैक्टिस सेट लगाएंगे तो अपने आप को अंदाजा लगेगा कि हम कितने पानी में हैं, हम कहाँ खड़े हैं, हम कितने सॉल्व कर ले रहे हैं, कौन से प्रश्न नहीं सॉल्व कर पा रहे हैं, हम किस टॉपिक में कमजोर हैं। तो ये स्थिति अपने आप को पता लगती है। तो अपने आप का आप सबसे बेहतरीन एग्जामिनर अपने लिए आप ही हो सकते हो। अपने अंदर क्या कमी है, क्या अच्छाई हो, उसको अच्छे से आप ही ऑब्जर्व कर सकते हो। तो चलें साथियों, हम लोग देखते हैं। अगर हमारा वीडियो आपके लिए जरा सा भी अच्छा लगे साथियों, वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलते हैं हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर वन में क्या कह रहा है साथियों। करंट अफेयर की टेस्ट सीरीज हमारी पहली वाली देखते हैं। पहला क्वेश्चन में साथियों क्या कर रहा है, बहुत ही लाजवाब प्रश्न, एक से बढ़कर एक प्रश्न है साथियों। वीडियो को पूरा देखिएगा, छोड़कर जाइएगा नहीं, आपको बहुत सारी चीजें मिलेंगे, हर टाइप के प्रश्न आपको यहाँ मिलने वाले हैं। देखो इसमें कह रहा है, हाल ही में भारत और डेनमार्क सरकारों के बीच हुए रणनीतिक साझेदारी के परिणाम स्वरूप उत्तर प्रदेश के किस जिले में स्वच्छ नदियों पर स्मार्ट प्रयोगशाला की स्थापना की गई है। साथियों लिखा तो ढेर है, लेकिन आप ज्यादा ध्यान न दीजिए, सिर्फ आप इतना ध्यान दीजिए, उत्तर प्रदेश के किस जिले में स्वच्छ नदियों पर स्मार्ट प्रयोगशाला की स्थापना की गई है भारत और डेनमार्क सरकारों के बीच से। तो साथियों यह वाराणसी में किया गया है। विकल्प नंबर बी आपका उत्तर हो जाएगा। यह जो है कुछ छोटी जो विलुप्त होने की करार पर नदियाँ हैं, उनके पुनरुद्धार के लिए किया जा रहा है। इसमें साथियों भारत सरकार और भारत सरकार की जो संस्था है महत्वपूर्ण आईआईटी बीएचयू और डेनमार्क सरकारों के बीच यह रणनीतिक समझौता है। इसी के परिणाम स्वरूप यह हो रहा है साथियों। तो यह स्थापना कहाँ की गई? स्मार्ट प्रयोगशाला की स्थापना वाराणसी में। आगे हम लोग देखते हैं दूसरे वाले में क्या कर रहे हैं। हाल ही में केंद्रीय सूचना, हाल ही में केंद्रीय सूचना और प्रसारण मंत्री अश्विनी वैष्णव, तो ये आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, ये तो केवल आपको जानकारी के लिए दे दिया। और कह रहा है अश्विनी वैष्णव ने किस स्थान पर भारत के पांच सौवें सामुदायिक रेडियो स्टेशन की स्थापना किया? तो साथियों यह क्वेश्चन आपसे ऐसे भी पूछ सकता है, जो भारत के पांच सौवें सामुदायिक रे, रेडियो स्टेशन की स्थापना किस मंत्रालय से संबंधित है? तो आपके लिए जरूरी है केंद्रीय और सूचना प्रसारण मंत्री। तो इस समय अश्विनी वैष्णव है, इसलिए ये नाम दे दिया। तो इसकी स्थापना कहाँ की गई है साथियों, ये पूछ रहा है आपसे। तो इसकी स्थापना साथियों आइजॉल में की गई है। आइजॉल कहाँ है साथियों? यह मिजोरम में है। मिजोरम की राजधानी आइजॉल में की गई है। यह मौसम संबंधित ये रेडियो जो है इसमें मौसम संबंधित और तमाम जो है कृषि संबंधित सूचनाओं को देगा इसमें रेडियो जो एफएम है 90 एफएम उसके माध्यम से। आगे हम लोग देखते हैं, क्वेश्चन हमारा सी हो गया। आगे हम लोग देखते हैं क्या है हमारा तीसरा वाले में। बहुत बढ़िया प्रश्न है साथियों, ऐसे प्रश्नों को आप अच्छे से जरूर अवलोकन कीजिए, ऐसे प्रश्नों को मिस न करिएगा प्लीज। तो देखते हैं हम लोग अब दूसरा हम लोग का हो गया, तीसरा देखते हैं क्या है। हाल ही में किस देश की सरकार ने 35 देशों के नागरिकों को बिना वीजा के यात्रा की अनुमति दे दी है? साथियों यही अपना भारत के दक्षिण में जो है श्रीलंका, जो नारियल के आकार का है, आप लोग जानते हैं, श्रीलंका ने उसकी वित्तीय स्थिति काफी भी खराब है, तो उसने 35 देशों को नागरिकों को बिना वीजा के अपने यहाँ यात्रा की अनुमति दे दिया है कि आप बिना वीजा के हमारे यहाँ आ सकते हैं। इससे साथियों उसकी वित्तीय स्थिति में थोड़ा सुधार भी होगा, क्योंकि वह उसके यहाँ फाइनेंशियल जो है इस समय प्रॉब्लम बहुत थी, तो ऐसा होगा तो ज्यादा से ज्यादा पर्यटन बढ़ेगा, लोग जाएँगे तो उससे कुछ इनकम हो जाएगी। तो श्रीलंका ने किया है, विकल्प नंबर ए हो जाएगा। आगे देखें हम लोग चौथे में, हाल ही में भारत का पहला अनाज एटीएम किस राज्य में स्थापित किया है? बहुत ही लाजवाब प्रश्न साथियों, अब तक तो आप लोग मनी एटीएम देखते थे, ये अनाज एटीएम आ गया। तो अनाज एटीएम साथियों इसलिए ले आया आया क्योंकि ये जैसे जिस तरह से आप मशीन में पैसे निकालते थे, इसी तरह की लगभग कुछ मशीन होगी, वहाँ से आप जो है अपने कोटे का अनाज निकाल सकते हो बिना किसी जो है लांग लपेट के, बिना किसी जो है चोरी डकैती। क्योंकि होता है साथियों जो डीलर होते हैं ना, तो डीलर आप में जो कई बार जो है गायब कर देते हैं, कई बार खा जाते हैं, कम देते हैं, तमाम समस्याएँ होती हैं। तो ये सब समस्याओं से छुटकारा पाने के लिए आप जितना अनाज के एलिजिबल हैं उतना आप निकाल सकते हैं। तो ये चार पाँच मिनट में पचास किलो तक राशन को दे सकती है। तो ये है ओडिशा में खोला गया है। अगर ओडिशा का नाम पूछ ले कहाँ पर तो भुवनेश्वर में, ओडिशा का एक जिला है भुवनेश्वर, तो वहाँ पर ये खोला गया है। तो बहुत अच्छा, ओडिशा में खोला गया है, याद रखिएगा इसे। आगे हम लोग देखें पांचवें में क्या कह रहे हैं। हाल ही में उत्तर प्रदेश के किस संस्थान ने साइबर हमलों से बचने के लिए आई मिराज नाम का सॉफ्टवेयर स्थापना निर्माण किया है? क्या, कौन सा सॉफ्टवेयर साथियों? आई मिराज सॉफ्टवेयर। तो आई मिराज सॉफ्टवेयर क्या है? साइबर हमलों से बचने के लिए किसने इस सॉफ्टवेयर का निर्माण किया है साथियों, ये आपसे पूछ रहा है। तो आईआईटी कानपुर, विकल्प नंबर डी हो जाएगा, याद रखिएगा। इसे हर तरह से याद रखिएगा, इसी क्वेश्चन को आपसे घुमा फिरा कर भी पूछ सकता है। तो ये चीजें याद रखिए, साइबर हमलों से बचने के लिए आई मिराज नाम का सॉफ्टवेयर है, आईआईटी कानपुर ने इसे बनाया है। आगे देखें हम लोग छठवें में, यहाँ पर साथियों आपसे पूछा जा रहा है, हाल ही में चर्चा में रही शेख हसीना, बहुत ही चर्चा में रहा ये शेख हसीना, बांग्लादेश की पूर्व प्रधानमंत्री। तो शेख हसीना ने किस देश के प्रधानमंत्री पद से इस्तीफा दिया? तो साथियों सिंपल सा सवाल है, बांग्लादेश। वहाँ पर आरक्षण को लेकर जो स्टूडेंट मामला उठाए, बाद में ये बहुत ज्यादा हिंसक हो गया, अराजकता होगा, तो उन्हें अपना वहाँ से भागना पड़ा जो है, आके वो भारत में शरण ली। आगे देखें हम लोग सातवें में क्या है साथियों, देखें कुछ बड़ा सा लिखा रहता है, लेकिन आप ये मत देखा क्योंकि जि, जिस भी क्वेश्चन में ज्यादा लिखा है आप ये जान लीजिए उसमें दम नहीं है, वो आपको सिर्फ टहलाना चाहता है। तो यही यही बात है साथियों, तो इसमें कोई दम नहीं रहता है, सिर्फ देखते हैं क्या है। देखें, भारत ने किस देश के साथ सांस्कृतिक कलाकृतियों की अवैध तस्करी से निपटने के लिए पुरा वस्तुओं यानी पुरानी वस्तुओं को उनके मूल स्थान पर वापस लौटाने की सुनिश्चित करने के लिए पहली बार सांस्कृतिक संपदा समझौता पर हस्ताक्षर किए हैं। तो साथियों यही आपसे जानना चाह रहा है कि किस देश के साथ सांस्कृतिक कलाकृतियों की मतलब ऐसा करने के लिए समझौता हुआ है, किस देश के साथ। तो यानी अपनी जो पुरानी वस्तुएँ उनके मूल स्थान पर लौटाने के लिए भारत ने किस देश के साथ समझौता किया? तो अमेरिका के साथ। विकल्प नंबर ए हो जाएगा, सातवां का ए हो जाएगा आपका उत्तर, अमेरिका। आगे देखें हम लोग आठवें में, हाल ही में किस भारतीय ने तिमोर लेस्ले का, साथियों बहुत अच्छा सवाल है, पूछ रहा है किस भारतीय ने यानी अपने ही इंडियन को तिमोर लेस्ले का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार जिसका नाम है grand collar of the order. साथियों बहुत ही अच्छा सवाल है, तिमोर लेस्ले आप सोच रहे होंगे ये कहाँ है, तो आप लोग ऑस्ट्रेलिया का थोड़ा सा ऊपर अगर देखेंगे तो वहीं ये आपको मिलेगा, और जो इंडोनेशिया के थोड़ा सा नीचे बगल में वहीं, तो वही तिमोर लेस्ले एक मतलब देश का नाम है, एक द्वीपीय देश है। तो वहीं पर अभी, वहीं पर अभी अपने जो है द्रौपदी मुर्मू जी गई थी, तो उन्हें तिमोर लेस्ले का सर्वोच्च नागरिक सम्मान वहां पर, जिसका नाम है grand collar of the order, जैसे हमारे यहाँ सर्वोच्च नागरिक सम्मान है, कोई विदेशी आए तो हम लोग उसे दें, इसी प्रकार से अपने राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी का तिमोर लेस्ले का सर्वोच्च नागरिक सम्मान, जिसका नाम है grand collar of the order, प्रदान किया गया। आगे देखें, और यहाँ पर साथियों नरेंद्र मोदी भी रूस गए थे तो इनको रूस में दिया गया था वहां का सर्वोच्च सम्मान, तो ये भी याद रखिएगा। आगे देखें नौवें में हम लोग, हाल ही में विश्व स्वास्थ्य संगठन ने, विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी डब्ल्यू एच ओ ने भारत के किस मंत्रालय के साथ जेनेवा में आयोजित एक हस्ताक्षर समारोह में दाता समझौते पर हस्ताक्षर किया है? तो मतलब हाल ही में ये विश्व स्वास्थ्य संगठन ने भारत के किस मंत्रालय के साथ, तो ये जेनेवा में एक कार्यक्रम था तो वहां पर ये समझौता हस्ताक्षर किया है साथियों। तो आयुष मंत्रालय, वही आयुष मंत्रालय आप लोग जानते हो भारत की सबसे बड़ी ये स्वास्थ्य योजना है। आगे देखें हम लोग, ये दस नौवां हो गया, दसवां में देखते हैं। दसवें में साथियों आपसे पूछ रहे हैं क्या, हाल ही में उत्तर प्रदेश की राज्यपाल ने, कहां की राज्यपाल ने, उत्तर प्रदेश की राज्यपाल ने राज्य के किस जिले में देश के पहली एआई आधारित, एआई का मतलब है साथियों आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, एआई आधारित आंगनवाड़ी केंद्र का उद्घाटन किया है। तो आपसे ऐसा भी पूछ सकता है कि इस उत्तर प्रदेश के इस जिले में एआई आधारित आंगनवाड़ी का उद्घाटन किया गया तो किसने किया, मुख्यमंत्री, राज्यपाल या कोई और? तो साथियों राज्यपाल जो है, तो राज्यपाल ने आंगनवाड़ी केंद्र का उद्घाटन किया उत्तर प्रदेश के किस जिले में किया ये पूछना चाह रहा है, तो गाजियाबाद में, विकल्प नंबर ये बी हो जाए, ए, ए हो जाएगा गाजियाबाद में। ए आ, ए आई आधारित आंगनवाड़ी केंद्र है, यानी वहां पर ए आई की सुविधा यानी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस वहां पर मिलेगा बच्चों को देखने के लिए। आगे देखें हम लोग ग्यारहवें में क्या है, हाल ही में किस राज्य की सरकार ने सरकारी स्कूलों में नर्सरी से कक्षा आठ तक के यानी पांच दशमलव तीन चार लाख से अधिक छात्रों को अतिरिक्त पोषण प्रदान करने के लिए मुख्यमंत्री बाल पौष्टिक आहार योजना शुरू की गई है? तो किस राज्य में, ये तो आपको सिर्फ इतना दूर टहलाया, सीधा सीधा ये कहना चाह रहा है किस राज्य में मुख्यमंत्री बाल पौष्टिक योजना की शुरुआत की गई है, आपसे ये जानना चाह रहा है साथियों। तो ये हिमाचल प्रदेश में शुरू की गई है, विकल्प नंबर बी, वहां कांग्रेस की सरकार है हिमाचल प्रदेश में। आगे देखें हम लोग बारह में क्या कह रहा है, हाल ही में जारी, हाल ही में जारी विश्व व्यापार संगठन, हाल ही में जारी विश्व व्यापार संगठन के आंकड़ों के अनुसार वर्ष 2023 में कृषि उत्पादों के मामलों में भारत दुनिया में कौन सा स्थान है? तो साथियों डब्ल्यू एच ओ ने अभी एक आंकड़ा जारी किया था जिसमें यह ये जो मतलब आंकड़ा तो 2024 में जारी किया, लेकिन यह आंकड़ा 2023 का है, क्योंकि जो भी आंकड़े जारी किए जाते हैं उसके एक साल पहले के आंकड़े रहते हैं, तो वही होता है। तो वही आंकड़े में डब्ल्यू एच ने जो आंकड़ा दिया, तो कृषि उत्पाद के मामले में भारत दुनिया में कौन सा स्थान पर है, तो ये जानना चाह रहा है, तो आठवें स्थान पर विकल्प नंबर सी हो जाएगा, यानी कृषि उत्पाद जो कृषि प्रोडक्ट हैं, कृषि का जो उत्पाद हो जा हो, होते हैं उसके मामले में टॉप आठवें में है, यानी आठवें नंबर पर है, सात भारत से अधिक स्थिति में है, ज्यादा अच्छे में। तेरह में देखते हैं क्या है। हाल ही में खान मंत्रालय द्वारा जारी, खान मंत्रालय द्वारा जारी वित्त वर्ष 2024-25 की पहली तिमाही में खनिज उत्पादन के आंकड़ों के अनुसार भारत कौन सा राज्य सबसे बड़ा एल्युमिनियम अयस्क और लौह अयस्क उत्पादन है? तो साथियों ये तो ऊपर वाली बात जितनी लिखा वो तो आपको घुमाने के लिए बताने के लिए लिखा कि खान मंत्रालय ने वित्त वर्ष 2024-25 में के पहली तिमाही में जो रिपोर्ट जारी किया, आंकड़ा जारी किया, तो इसका सीधा सीधा कहने का मतलब है जो भारत का कौन सा राज्य एल्युमिनियम और लौह अयस्क, क्या एल्युमिनियम और लौह अयस्क के उत्पादन में सबसे टॉप पर है, सबसे ज्यादा है, ये जानना चाह रहे हैं। तो साथियों ओडिशा, विकल्प नंबर बी ओडिशा लौह अयस्क और एल्युमिनियम अयस्क के उत्पादन में टॉप पर है सभी मतलब राज्यों में। ये रिपोर्ट के दिया था, खान मंत्रालय ने दिया था। आगे देखें हम लोग चौदह में क्या कह रहे हैं, हाल ही में चर्चा में रहा गौरव क्या है? तो अभी गौरव ये बहुत ज्यादा चर्चा में था साथियों, ये क्या है? गौरव एक ग्लाइड बम है साथियों, अभी जो ज्यादा ये भी चर्चा में था ये। तो गौरव क्या है? चौदह का सी हो जाएगा हमारा, ये ग्लाइड बम है जो स्वदेशी रूप से बनाया गया है। तो साथियों हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह में, इसमें साथियों आपसे बहुत ही अच्छा प्रश्न पूछ रहा है, कह रहा है कि उत्तर प्रदेश में जो पेश किया गया अनुपूरक बजट है उसका आकार कितना है। तो साथियों ये तो अनुपूरक बजट से आपसे पूछ लिया, क्या अनुपूरक बजट, अगर जब आपसे संपूर्ण बजट के बारे में पूछे, संपूर्ण बजट जब जो पेश किया गया वो उसका आकार कितना था, तो सात दशमलव छह चार लाख करोड़, तो इतना करोड़ ये तो पूरा बजट की बात किया, लेकिन अनुपूरक बजट, तो ये अनुपूरक बजट वाले मोटा मोटा इतना ये याद रखिएगा कि बारह हजार करोड़, तो लेकिन बारह हजार करोड़ हम मोटा मोटा याद रखे थे, लेकिन इसमें भी सभी में बारह हजार कर दिया तो हम कंफ्यूज होने लगे इसमें। तो इसका मतलब मोटा मोटा तो आपको ये याद रखना है अनुपूरक बजट बारह हजार करोड़, लेकिन अगर ध्यान रहे ये बारह हजार दो सौ नौ दशमलव नौ तीन करोड़, इतने का ये अनुपूरक बजट था। तो विकल्प नंबर ए आपका पंद्रह का ए हो जाएगा, इतना जरूर याद रखिएगा, बारह हजार दो सौ नौ दशमलव नौ तीन इतना करोड़ का ये बजट अनुपूरक बजट रहा है। आगे देखें हम लोग तो हाल ही में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो साथियों दो कथन आपको दे दिए गए हैं, तो इन दो कथनों पर आपको जो है विचार करना है। तो विचार करके बताना है कि हमारा कौन सा उत्तर सही है। तो साथियों देखते हैं, पहला हम लोग पढ़ें तो हाल ही में केंद्र सरकार ने तमिलनाडु में नंजरायन पंछी अभ्यारण्य और काजुली पंछी अभ्यारण्य तथा मध्य प्रदेश में तवा जलाशय को तीन नई आर्द्रभूमियों के रूप में रामस्थल में घोषित किया है। साथियों इतना बड़ा बहुत था, लेकिन आपको बहुत सारी सूचनाएं दे दी, बिल्कुल सही है यह। अभी अपने जो रामस्थल में जो जो अपने रामसर स्थल में जो घोषित जो क्षेत्र है वो बयासी था, तो अभी तीन और शामिल कर दिया गया, इसलिए इस समय कुल कितने स्थल हो गए रामसर स्थल में, ये पचासी हो गए। तो पचासी हो गए, तीन ये तमिलनाडु का दो ठे किया गया, एक नजरायन पंछी अभ्यारण्य, एक काजुवेली पंछी अभ्यारण्य और एक मध्य प्रदेश का तवा जलाशय, इन तीनों को शामिल कर दिया गया है, नई आर्द्रभूमि के रूप में रामस्थल रामसर स्थल घोषित किया गया है। तो इसको आप याद रख लीजिएगा, तमिलनाडु में ये नजर और ये काजल, ऐसे ट्रिक बना लीजिएगा, जो काजल लगा लोगे तो नजर नहीं लगेगी। काजल कहाँ से मिलेगा, तवा के नीचे जो कालिख रहती है उससे मिलेगा। तो ऐसे ही करके आप याद कर लेंगे तो वो आपको अंदर याद हो जाएगा। तो ये तो बात सही है। दूसरा में क्या कर रहा है, इन समावेशों के साथ भारत रामस्थल रामसर स्थलों की संख्या बढ़कर पचासी हो गई है। ये बात मैंने आपको अभी पहले बताया, कुल पचासी हो गई, तो सी हो जाएगा उत्तर, विकल्प नंबर ये आपका सी हो जाएगा। एक दो दोनों सही है। आगे देखें सत्रह में, हाल ही में किसने अमेरिका में भारत के राजदूत का पदभार ग्रहण किया है? तो अभी साथियों विनय मोहन क्वात्रा, संबित पात्रा नहीं क्वात्रा, तो विनय मोहन यहाँ पर ऐसे लिख दे रहा हूं बीएमके, विनय मोहन क्वात्रा ने अमेरिका में भारत के राजदूत का पद ग्रहण किया है। सत्रह का ए हो जाएगा आपका। आगे देखें हम लोग, हाल ही में केंद्र सरकार ने 2024-25 में स्वर्ण यानी सोना पर आयात शुल्क 15 प्रतिशत से घटाकर कितने प्रतिशत करने की घोषणा की है? तो साथियों अभी केंद्र सरकार अपनी भारत सरकार ने बजट में 2024-25 में घोषणा की थी कि हम सोना चांदी को सस्ता करेंगे। कैसे सस्ता होगा? तो वो आयात शुल्क जो आता है, सोना मंगाया जाता है, उस पर जो शुल्क लगाया जाता है, तो शुल्क को कम कर देंगे तो थोड़ा सस्ता हो जाएगा। तो 15 प्रतिशत तक शुल्क को कम करने, 15 प्रतिशत से घटाकर कितना करने की घोषणा की गई है? तो साथियों यह जो है तीन प्रतिशत तक करने की घोषणा की गई है। तो आपका जो 18 का उत्तर हो जाएगा, सॉरी छह प्रतिशत, छह प्रतिशत करने की घोषणा की गई है, या पंद्रह से घटाकर जो है छह करने की घोषणा की गई है। तो सोना स्वाभाविक सी बात है सस्ता होगा। आगे देखें हम लोग 19 में, देखें साथियों बहुत ही अच्छा अभी जयशंकर ने और अपने विदेश मंत्री जयशंकर और रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने अभी यह Bharat Japan two plus two शिखर सम्मेलन में भाग लिया था। तो ये नई दिल्ली में हुई थी शिखर सम्मेलन। तो विकल्प नंबर सी आपका उत्तर हो जाएगा। तो आप लोग सोच रहे होंगे सर ये आता है हमेशा, ये टू प्लस टू शिखर सम्मेलन क्या होता है, हर देश का Australia two, Bharat Australia two plus two शिखर सम्मेलन फलाना ढिकाना, तो ऐसे आता है। तो इसका मतलब यही होता है साथियों, जैसे यहाँ है ना Bharat Japan two plus two शिखर सम्मेलन, इसका मतलब जापान से दो नेता या मंत्री आएँगे और भारत से दो नेता मंत्री रहेंगे, तो दो उधर से दो इधर से, तो इनका वार्तालाप होगा किसी मुद्दे पर, और ज्यादातर अपने समकक्षीय जो है पर होता है। जैसे भारत में विदेश मंत्री और रक्षा मंत्री थे तो वहां का भी विदेश मंत्री और रक्षा मंत्री, तो इन दोनों से यानी अपने समकक्ष लोगों से ये बात होती है इसमें। तो यही है, विकल्प नंबर सी हो जाएगा। आगे देखते हैं, तो हाल ही में उत्तर प्रदेश के मेरठ में स्थित वेंकटेश्वर विश्वविद्यालय, तो मेरठ में जो स्थित है वेंकटेश्वर विश्वविद्यालय ने विद्यार्थियों के बीच शैक्षणिक और अनुसंधान सहयोग को बढ़ावा देने के लिए किस देश के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है, तो उसको आपको बताना है। तो साथियों ब्राजील के साथ, विकल्प नंबर ए। वेंकटेश्वर विश्वविद्यालय कहाँ है? मेरठ में है। तो इसने विद्यार्थियों के बीच शैक्षणिक यानी एजुकेशन और रिसर्च को बढ़ावा देने के लिए ब्राजील के साथ समझौता ज्ञापन यानी एमओयू पर हस्ताक्षर किए हैं। आगे देखें हम लोग 21 में क्या कह रहे हैं, हाल ही में जारी राष्ट्रीय संस्थागत रैंकिंग फ्रेमवर्क, तो साथियों ये जारी होती है तो इसमें दिखाया जाता है कि देश में जो है कुल जो संस्थाएं हैं, शैक्षणिक संस्थानें हैं, तो उनमें रैंक कितनी है, कौन टॉप पर है, कौन टॉप टेन में है, तो इस तरह से उनकी रैंकिंग की जाती है। तो जो हाल ही में जारी राष्ट्रीय संस्थागत रैंकिंग फ्रेमवर्क एनआईआरएफ, तो नेशनल इंस्टीट्यूट रिसर्च फ्रेमवर्क 2024 में किस संस्थान ने समग्र श्रेणी में शीर्ष स्थान प्राप्त किया है, यानी ऑल ओवर में उसको टॉप पर रखा गया है, कौन है उसमें? तो साथियों ये इसमें तो ये तो नहीं है यहाँ पर, इसमें यह है भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान मद्रास। मद्रास कहाँ है साथियों? कर्नाटक में है। तो यही है भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान यानी आईआईटी मद्रास ने टॉप पर है, विकल्प नंबर ये बी हो जाएगा, आईआईटी मद्रास।
आगे देखें 22 में, हाल ही में चर्चा में रही पुस्तक call of the Gir, call of the Gir नाम की एक पुस्तक है साथियों। तो इस पुस्तक के लेखक कौन है ये आपसे जानना चाह रहा है। तो इस पुस्तक पुस्तक के लेखक साथियों परिमल नथवानी। तो परिमल नथवानी है, तो गिर मतलब साथियों ये गुजरात के जो है में एक जो शेर हैं गिर वन के, उससे संबंधित है ये, तो उन्हीं पर ये किताब लिखी गई है। तो विकल्प नंबर डी हो जाएगा आपका, ये परिमल नथवानी ने लिखा है। नरेंद्र मोदी ने अपना एक भाषण में इसको, इस पर जो है उन्होंने थोड़ा सा चर्चा भी किया था, तो इसलिए यह चर्चा में आ गई। तो पी एन ने लिखा है, क्या लिखा है? Call of the Gir, Gujarat के शेरों के बारे में है ये। ये तेईस वाला देखें, हाल ही में चर्चा में रहा अभ्यास मित्र शक्ति। तो अभी ये सब बहुत सारे आप में आते हैं, कौन सा अभ्यास ये वगैरह में बहुत सारे एक प्रश्न जरूर आपको मिल जाता है एग्जाम में, तो अभ्यास से संबंधित, तो अभ्यास से संबंधित जितने भी चीजें हैं उसे एक बार देख लीजिए। तो इसको हम देख ले रहे हैं, अभ्यास मित्र शक्ति का संबंध किससे है? तो साथियों भारत श्रीलंका से है। विकल्प नंबर बी हो जाएगा तेईस का, भारत श्रीलंका से संबंधित है। आगे देखें, हाल ही में चर्चा में रहा सेंट मार्टिन द्वीप कहां पर स्थित है? तो सेंट मार्टिन द्वीप साथियों यह बंगाल की खाड़ी में स्थित है। विकल्प नंबर ए हो जाएगा, ये तो आप लोग जानते हो, सिंपल सी बात है, सेंट मार्टिन द्वीप। आगे देखें 25 में, हाल ही में मीडिया से मिली जानकारी के अनुसार उत्तर प्रदेश के किस जिले में नक्षत्र सभा का निर्माण किया गया है? तो उत्तर प्रदेश के किस जिले में नक्षत्र सभा का ये जो है निर्माण किया गया, तो किस जिले में साथियों? तो प्रयागराज में। विकल्प नंबर बी हो जाएगा, ये नक्षत्र सभा का निर्माण किया गया है। आगे देखें हम लोग 26 में, तो 26 में साथियों क्या कह रहे हैं आपसे, तो हाल ही में देश, हाल ही में किस देश ने भारत के साथ अपने सांस्कृतिक संबंधों को मजबूत करने के लिए भगवान राम और भगवान बुद्ध की तस्वीर वाले स्मारक टिकटों पर विशेष सेट जारी किया है? तो किस देश ने साथियों, ये आपसे पूछा जा रहा है कि अपने सांस्कृतिक संबंधों को मजबूत करने के लिए भारत के साथ ये भगवान प्रभु राम और बुद्ध जी की तस्वीरों पर स्मारक टिकट पर विशेष एक तरह का सेट जारी किया गया है। तो ये किसने किया है ये आपसे पूछ रहा है। तो साथियों ये किया है लाओस ने। विकल्प नंबर बी हो जाएगा। ये आपके दक्षिण पूर्व एशिया के देश एक है लाओस, देखेंगे आप लोग मैप में तो वही है ये। आगे देखते हैं 27 में, तो हाल ही में केंद्र सरकार ने किस राज्य की विधानसभा के लिए अनुसूचित जनजातियों के लिए सीटें आरक्षित करने के लिए लोकसभा में एक विधेयक पेश किया है? तो साथियों, गोवा में, गोवा की विधानसभा के लिए, गोवा की विधानसभा ने अनुसूचित जनजातियों के लिए सीटें आरक्षित करने के लिए लोकसभा में एक विधेयक पेश किया। गोवा में विकल्प नंबर बी हो जाएगा आपका, ए हो जाएगा, सत्ताईस का ए। अट्ठाईस में क्या है? हाल ही में विश्व धरोहर समिति के छियालीसवें सत्र का आयोजन कहाँ किया गया? तो आपसे क्या कह रहा है? विश्व धरोहर समिति का छियालीसवां सत्र। अभी आपसे ऐसा भी पूछ सकता है विश्व धरोहर समिति का कौन सा सत्र जारी हुआ आयोजन, तो छियालीसवां का हुआ। तो ये कहाँ पर हुआ साथियों? तो नई दिल्ली में हुआ। विकल्प नंबर भी नई दिल्ली में कहाँ में, जो भारत मंडपम है दिल्ली के प्रगति मैदान में, वहां पे। तो विकल्प नंबर सी। उनतीस में क्या है? हाल ही में जारी केंद्रीय बजट 2024-25 के अनुसार सर्वाधिक राशि किस विभाग को दी गई? तो साथियों, अभी केंद्र सरकार का जो बजट आया था, ये जैसे ही नई सरकार बनी, तो उसमें साथियों जो सबसे ज्यादा दिया गया, यानी सर्वाधिक मतलब ये राशि, सर्वाधिक सबसे ज्यादा पैसा किस विभाग को दिया गया था? तो विभागीय रूप की बात कर रहा है ये, तो रक्षा मंत्रालय को, रक्षा विभाग को दिया गया था। तो रक्षा विभाग को सबसे ज्यादा ये पैसा दिया गया था उसमें। आगे देखें हम लोग, हाल ही में उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा घोषित रोड टू स्कूल प्रोजेक्ट की शुरुआत किस जिले से की गई? तो उत्तर प्रदेश सरकार ने एक साथियों एक घोषित किया एक तरह का मिशन, उस मिशन का नाम है रोड टू स्कूल प्रोजेक्ट। इसकी शुरुआत किया गया, तो ये किस जिले से इसकी शुरुआत की गई है ये आपसे पूछ रहे हैं, तो ये गोरखपुर से किया गया। विकल्प नंबर बी, यानी जो ऐसे बच्चे हैं जो शिक्षा से बहुत दूर हैं, जो स्कूल नहीं आ रहे हैं, तो उनके लिए है, यानी शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए है। आगे देखते हैं हम लोग इकतीस में, हाल ही में कौन सा खिलाड़ी गोल्डन स्लैम जैसे एक विशिष्ट क्लब में शामिल हुआ है? तो कौन सा खिलाड़ी गोल्डन स्लैम जैसे एक विशिष्ट क्लब में शामिल हुआ? तो साथियों ये शामिल हुए नोवाक जोकोविच, विकल्प नंबर डी हो जाएगा ये। आगे देखते हैं हम लोग, पेरिस ओलंपिक 2024 में स्वप्निल कुसाले ने, तो स्वप्निल कुसाले ने किस खेल में कांस्य पदक जीता है? तो स्वप्निल कुसाले ने कांस्य पदक जीता है पेरिस ओलंपिक 2024 में। तो ये किस खेल में जीता है साथियों? तो ये जीते हैं शूटिंग में, विकल्प नंबर बी हो जाएगा। आगे देखते हैं हम लोग, हाल ही में घोषित राष्ट्रीय फ़िल्म पुरस्कार 2022 में बेस्ट फीचर फ़िल्म अवार्ड किसने जीता है? तो साथियों 2022 का जो अभी देखो 2022 की बेस्ट फीचर फ़िल्म है, लेकिन इस समय अवार्ड का घोषित किया गया लगभग 2024 में तो कौन सी है बेस्ट फीचर फ़िल्म? तो जिसे ये राष्ट्रीय फ़िल्म पुरस्कार के लिए घोषित किया गया है तो अट्टम है, विकल्प नंबर ए। आगे देखते हैं चौंतीस में, हाल ही में जारी हेनले, यहाँ पर क्या दिया है, हेनले पासपोर्ट सूचकांक भारत कौन से स्थान पर है? तो साथियों इस साल 2024 में हेनले पासपोर्ट सूचकांक में भारत जो है बयासीवें नंबर पर है, विकल्प नंबर बी। यही पिछले साल जो है 2023 में 2023 में यह चौरासीवें स्थान पर था, यानी 2024 में इसमें दो अंक का सुधार आया है। और सबसे ताकतवर मतलब कौन सा किस किस देश का सूचकांक है, तो इंडोनेशिया का इस साल है, तो इंडोनेशिया सबसे पहले नंबर पर है, भारत बयासीवें नंबर पर। आगे देखते हैं, तिरालीस बत्तीस हो गया, तैंतीस में क्या है, पैंतीस में हाल ही में उत्तर प्रदेश को किस, उत्तर प्रदेश के किस शहर को आदर्श सौर शहर का दर्जा मिला है? तो आदर्श सौर यानी आइडियल सोलर शहर का दर्जा किसे दिया गया है? तो वही अयोध्या, विकल्प नंबर बी। तो यह पहला उत्तर प्रदेश का ऐसा शहर होगा जो पूर्ण रूप से जो है इसको जो है एक ग्रीन एनर्जी बनाने का, ग्रीन सिटी बनाने का जो है सरकार निर्णय लिया है, क्योंकि यहाँ पर रिन्यूएबल एनर्जी का यानी 70 से अधिक परसेंट यहाँ की जो जरूरत की बिजली है वो रिन्यूएबल एनर्जी यानी सोलर एनर्जी के माध्यम से पूरा करना। आगे देखें, विश्व शांति दिवस कब मनाया जाता है? तो साथियों जो विश्व शांति दिवस है यह मनाया जाता है आपके 6 अगस्त को, विकल्प नंबर बी। आगे देखें, आगे क्या है, हाल ही में कौन सा देश संयुक्त राष्ट्र कमान में शामिल होने वाला अठारहवां सदस्य बन गया है? तो संयुक्त राष्ट्र कमान में शामिल होने वाला अठारहवां सदस्य कौन बना साथियों? तो ये जर्मनी बना है, विकल्प नंबर बी हो गया। ये क्या है अड़तीस में, हाल ही में प्रकाशित विश्व LNG report, L N G report, LNG क्या है साथियों? लिक्विड नाइट्रोजन गैस। तो एलएनजी रिपोर्ट 2024 के अनुसार वर्ष 2023 में कौन सा देश भारत का दूसरा सबसे बड़ा तरलीकृत प्राकृतिक गैस आपूर्तिकर्ता बन गया है? तो लिक्विड नेचुरल गैस जो है वह दूसरा सबसे बड़ा आपूर्तिकर्ता यानी सप्लायर बन गया है। कौन सा बन गया है? तो अमेरिका बना है, विकल्प नंबर ए। आगे देखें, हाल ही में किस देश ने अपना पहला व्यापक जलवायु परिवर्तन घोषित जलवायु परिवर्तन कानून की घोषणा की है? तो दक्षिण अफ्रीका ने किया है, विकल्प नंबर बी हो जाएगा। दक्षिण अफ्रीका ने अपना पहला व्यापक जलवायु परिवर्तन यानी जलवायु परिवर्तन संबंधित एक कानून पारित किया है दक्षिण अफ्रीका ने। आगे देखते हैं, हाल ही में जारी रिपोर्ट के अनुसार भारत में महिलाएँ एवं पुरुष, तो रिपोर्ट जो जारी की गई है तो इस रिपोर्ट का नाम है, क्या नाम है? भारत में महिला एवं पुरुष 2023 के अनुसार, ये तो रिपोर्ट हो गई, इस रिपोर्ट के अनुसार महिला द्वारा स्टार्टअप के मामले में उत्तर प्रदेश का कौन सा स्थान है? यानी इस रिपोर्ट के अनुसार जो जारी की गई है तो उसके अनुसार आपसे पूछ रहा है तो उत्तर प्रदेश में महिलाओं के द्वारा जो स्टार्टअप यानी अपना खुद का कोई उद्योग धंधा यानी कामकाज जो शुरू कर रहे हैं तो उसके मामले में कौन सा स्थान रहा है? तो दूसरा स्थान रहा है, विकल्प नंबर ये आपका बी हो जाएगा। आगे हम लोग देख लें अगर, आगे हमारा इकतालीस में क्या है, हाल ही में नागरिकता संशोधन अधिनियम 2019 के तहत किस देश के सिखों को भारत की नागरिकता प्रदान की गई? तो साथियों अफगान सिखों को, अफगानिस्तान के सिखों को अभी जो सीएए के तहत जो अभी आया था, लागू हुआ था अपना सीएए, सीएए में क्या था कि छह देश मतलब तीन देशों के, पाकिस्तान, बांग्लादेश, अफगानिस्तान के जो गैर मुस्लिम धर्म है, धर्म के नागरिकों को, वो लोग अगर वहाँ से प्रताड़ना उनको हो रहा है, उनको दबाया जा रहा है, प्रताड़ित किया जा रहा है, तो अगर वो लोग छह धर्मों के गैर मुस्लिम जो हैं वो आएँगे तो उनको नागरिकता दी जाएगी। तो उसी के तहत ये अफगानिस्तान के सिखों को जो है, कुछ सिखों को नागरिकता प्रदान की गई है, ये इसको याद रखिएगा। बयालीस में क्या कह रहे हैं, हाल ही में भारत की भारत ऑस्ट्रेलिया समुद्री वार्ता का आयोजन कहाँ किया गया? तो भारत ऑस्ट्रेलिया समुद्री सुरक्षा वार्ता, इसका आयोजन कहाँ किया गया? तो ऑस्ट्रेलिया के कैनबरा में। विकल्प नंबर सी हो जाएगा आपके बयालीस का सी। आगे देखते हैं हम लोग तिरालीस में, तिरालीस क्या कह रहा है, हाल ही में जारी खाद्य एवं कृषि संगठन, जिसे हम लोग शॉर्टकट में फाओ कहते हैं, खाद्य एवं कृषि संगठन की रिपोर्ट के अनुसार क्षेत्र में लाभ कमाने वाले कमाने के मामले में भारत कौन सा स्थान है? तो खाद्य एवं कृषि संगठन रिपोर्ट के अनुसार वन क्षेत्र में, वन क्षेत्र में लाभ कमाने के मामले में भारत का स्थान क्या है? तो तीसरा स्थान है। विकल्प नंबर सी हो जाएगा तीसरा स्थान।
ये क्या है ये चौवालीस में? हाल ही में तरंग शक्ति अभ्यास के पहले चरण का आयोजन कहाँ किया गया? तरंग शक्ति के अभ्यास के पहले चरण का आयोजन कहाँ किया गया है साथियों ये? तो यह तमिलनाडु में किया गया है और दूसरे चरण का आयोजन राजस्थान में होगा। आगे देखते हैं पैंतालीस में, हाल ही में कौन सा राज्य घरेलू क्रिकेट में डिसीजन रिव्यू सिस्टम, तो साथियों भारत ने अपने घरेलू क्रिकेट में जो है डिसीजन रिव्यू सिस्टम लागू करने का निर्णय लिया है, तो भारत के उत्तर प्रदेश ने, विकल्प नंबर ए हो जाएगा, पैंतालीस का ए। छियालीस में हाल ही में किस भारतीय को ओलंपिक ऑर्डर सम्मान से सम्मानित किया गया है? तो किस भारतीय को ओलंपिक ऑर्डर सम्मान से सम्मानित किया गया है? यहाँ चार नाम दिए गए, नीता अंबानी, अभिनव बिंद्रा, साइना नेहवाल, महेश भूपति। तो अभिनव बिंद्रा को, एबी को ओलंपिक ऑर्डर से सम्मानित किया गया है। सैंतालीस में हाल ही में किस देश ने डिजास्टर प्रिपेयर्डनेस सेंटर की अध्यक्षता संभाली है? तो किस देश ने डिजास्टर प्रिपेयर्डनेस सेंटर की अध्यक्षता संभाली है साथियों? तो ये भारत ने संभाली है, विकल्प नंबर सी हो जाएगा। डीपीसी की अध्यक्षता किसने संभाली है? भारत ने। अड़तालीस, हाल ही में यूनेस्को द्वारा सूचीबद्ध भारत का तिरालीसवां विश्व धरोहर स्थल कौन सा है? तो भारत का तिरालीसवां विश्व धरोहर स्थल कौन सा है? तो साथियों यह असम का चराईदेव मोइदम्स, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये। ये, ये मोइदम्स क्या है साथियों? असम में एक शाही राजवंशों द्वारा जो है एक तरह का ये कब्रिस्तान है। तो जो शाही राजवंश थे असम के, तो उनको यहाँ पर दफनाया जाता था। तो देखेंगे आप लोग, ये गुफा टाइप में आपको दिखेगा अगर गूगल पे देखेंगे तो ये असम में है। आपसे ऐसा भी पूछ सकता है कि मोइदम्स कहाँ है, चराईदेव मोइदम्स, तो असम में है। तो विकल्प नंबर बी हो जाएगा। उनचास में क्या है? विश्व आदि दिवस, आदिवासी दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व आदिवासी दिवस साथियों यह 9 अगस्त को मनाया जाता है। और आप लोग जानते हैं 9 अगस्त को ही ये जो है अगस्त क्रांति मनाई जाती है। 9 अगस्त को ही भारत छोड़ो आंदोलन स्टार्ट हुआ था और ये आदिवासी दिवस 9 अगस्त को। और यहाँ 12 अगस्त को जो है साथियों, ये 12 अगस्त को क्या मनाया जाता है? 12 अगस्त को आप लोग जानते हैं ये राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया जाता है। और 12 जनवरी को अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस, इसको याद रखिएगा। आगे देखते हैं 50 में, पेरिस ओलंपिक 2024 के समापन समारोह में ध्वजवाहक कौन था? तो पेरिस ओलंपिक समापन, ये समापन की बात कर रहा है साथियों, तो समापन ध्वजवाहक कौन था इसमें? तो अचंता शरद कमल, तो विकल्प नंबर बी हो जाएगा। ये ये, ये साथियों पी आर श्रीजेश, विकल्प नंबर ये था। ये पी पी आर श्रीजेश ने समापन समारोह में भारतीय ध्वजवाहक थे, तो ये हो जाएगा। और इसके जो है उद्घाटन समारोह में कौन थे? तो ये पीवी सिंधु थी। तो याद रखिएगा, एक जो उसके उद्घाटन में शुरुआती स्टार्ट में और जो समापन उसका खत्म हो जाता है समापन में, तो ये श्रीजेश थे। तो साथियों हम लोगों ने यहाँ पर देख लिया, ये दृष्टि IAS का बहुत ही बेहतरीन यह Current Affairs का एक Practice Set था।